सिलाई से बची हुई कतरनों का यूज़ करके आज हम Diwali में यूज़ होने वाले बहुत सुंदर सुंदर home decor आइटम्स अपने घर पे एकदम फ्री में बना लेंगे और बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान तरीके से बन जाते हैं और एकदम फ्री में बन के ये तैयार होने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट आइडिया जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो है fabric बीड्स, जो कि बहुत ही सुंदर बनते हैं और सबसे ज़्यादा यूज़ में आने वाली चीज़ है। तो देखिए इसके लिए मैंने यहाँ पे एक ही waste fabric का पीस लिया हुआ है और इसके साथ ही ना मैंने यहाँ पे फाइबर ली है। और इस तरह से एडजस्ट करते हुए इसको देखिए जितनी भी प्लीट्स और जितनी भी सिकुड़न है ना कपड़े की, उस सारे कपड़े को एडजस्ट करते हुए देखिए थोड़ा सा स्मूथ करते हुए हम यहाँ पे इसको पूरे fabric को एडजस्ट करके यहाँ पे इसको टक कर लेंगे। तो अगर आपके पास फाइबर नहीं है या फिर फाइबर नहीं आप भरना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कॉटन का भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर छोटी-छोटी जो कपड़ों की कतरन बची होती है ना, बिल्कुल छोटी-छोटी जो किसी काम में नहीं आती हैं, या फिर थ्रेड्स होते हैं, pompom बनाते हैं तो उससे जो ऊन निकलती है ना हमारी वेस्ट, उसको भी आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं इसके अंदर, बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होते हैं। तो देखिए अच्छे से मैंने यहाँ पे सुई से इसको टक किया है और यहाँ पे देखिए हम पक्की सी यहाँ पे मजबूत सी गांठ लगा लेंगे। तो ये जो fabric बीड्स होते हैं ना, ये बहुत ही काम में आने वाली चीज़ है और ये बिल्कुल market जैसे बन के रेडी होते हैं। और ये देखिए यहाँ पे जितना भी एक्स्ट्रा fabric है इसको हम यहाँ पे इस तरह से कट कर लेंगे। अब इसमें फिनिशिंग दे देंगे क्योंकि हमने देखिए इसको अच्छे से यहाँ पे स्टिच करके लिया है तो ये बिल्कुल खुलेगा नहीं। तो बिल्कुल नज़दीकी से आप देखिए जितना भी एक्स्ट्रा यहाँ पे कपड़ा होगा ना वो सारा निकाल दीजिएगा। तो इस तरह से देखिए इसका जो शेप वो बन के रेडी हुआ है। तो जितने बड़े साइज़ को आपको बनाने हैं ना उतने बड़े साइज़ के आप यहाँ पे बना सकते हैं। तो ये बहुत ही सॉफ्ट बन के रेडी हुए हैं। तो अब इसको थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे जिससे क्या होगा इसके अंदर फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आएगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने गोल्डन गोटा पट्टी की लेस ली है। तो इस तरह से देखिए जहाँ पे हमने जॉइंट लगाया था ना, गांठ लगाई थी, उसी जगह से हम लेस लगाना स्टार्ट करेंगे। तो इससे क्या होगा, उस कॉर्नर में फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी और इसका जो शेप है ना वो भी बड़ा ही प्यारा मोती वाला शेप आ जाता है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से ये बन के रेडी हुआ है। तो इस तरह से देखिए मैंने कितने सारे कलर्स में ये बना के रेडी किए हैं और मैं ना बहुत अच्छे अच्छे ideas इसके थ्रू आपके साथ शेयर करूंगी, इसीलिए मैंने एक साथ इतने सारे बीड्स यहाँ पे बना लिए हैं। तो बिल्कुल फ्री में बन जाते हैं और बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो अब देखते हैं हमारा आइडिया नंबर टू। तो इसके लिए देखिए मैंने इस तरह के जो छोटे-छोटे fabric फैब्रिक्स आपके पास हो ना तो वो आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो फोर बाई फोर का ये पीस था और इसको मैंने देखिए इस तरह से फोर फोल्ड किया है और इसके जो कॉर्नर्स है ना उनको यहाँ से राउंड करके ले लिया है। तो ये देखिए सारे जो कपड़े के पीसेस थे उनको मैंने इस तरह से रेडी कर लिया है। और अब हमें चाहिए एक बेल और इस तरह का एक बीड जो मैंने अभी आपके साथ शेयर किया था। और इसके साथ ही ना कुछ छोटे-छोटे बीड्स अगर आपके पास हैं, छोटे हों या बड़े हों, बड़े होंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा बनेगा ये diy आपका। तो सबसे पहले देखिए गोटा पट्टी लेस को मैंने यहाँ पे सुई में डाल के लिया है। आप चाहें तो ऊन का भी यहाँ पे यूज़ करते हैं, यहाँ पे सिंपल थ्रेड का भी कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे गोटा पट्टी लेस, लेस का यूज़ किया है। इससे थोड़ा सा ये रिच और कॉस्टली बन के कॉस्टली लुक देगा। तो इस तरह से देखिए सबसे पहले जो मैंने DIY fabric बीड बनाया था उसमें गांठ लगा के इस तरह से ले लिया है सुई निकाल के। और अभी मैंने थ्री बीड्स यहाँ पे डाले हैं, जिससे क्या होगा हम जब इसमें बेल डालेंगे तो थोड़ा सा इसमें गैप आए और जो हमने बीड डाला है ना वो अच्छे से यहाँ पे हैंग कर पाए। तो मैंने यहाँ पे बेल डाली है। बेल डालने के बाद देखिए एक छोटा बीड डाला था, उसके ऊपर से मैंने एक पीस fabric का लेकर के जितना डिस्टेंस आपको यहाँ पे चाहिए ना बेल के साथ में इस लटकन का, उतने डिस्टेंस पे हम इसको रखेंगे और इस तरह से देखिए हम यहाँ पे स्टिच कर लेंगे। तो सबसे पहले देखिए मैंने दोनों साइड होल से इस तरह से निकाल के धागा लिया है, तो इससे सुंदर design क्रिएट हो जाएगा। बाकी तो आप इसको चाहे जैसे यहाँ पे स्टिच कर सकते हैं, बट इस तरह से करेंगे तो design बड़ा ही प्यारा आएगा। तो दोनों साइड से देखिए पहले इस बीड से मैंने धागे को नीचे लिया, अच्छे से निकाला, फिर यहाँ पे दो तीन बार यहाँ पे टाइट करके घुमाया और फिर बीड से बाहर ले लिया। अब एक बार और ध्यान से देखेंगे तो पहले बीड डाला है, फिर fabric डाला है और जितना डिस्टेंस हमें चाहिए उतना ही डिस्टेंस हमें यहाँ पे रख करके देखिए। सबसे पहले नीचे से सुई को इस तरह से बाहर निकाला और अब बीड का जो होल है ना वहाँ से लेकर के हमें नीचे लेके आना है। अब दो तीन बार यहाँ पे अच्छे से टाइट करके राउंड करके लेना है और नीचे की तरफ से बीड के होल से ही हमें थ्रेड को बाहर लेके आना है। तो ये देखिए बहुत सुंदर design बन जाती है इस तरह से करने में। तो इस तरह से आप चाहे जितनी लंबी लटकन बना सकते हैं, फुल डोर की आप बना सकते हैं, toran इनके थ्रू आप बना सकते हैं। ये बहुत ही सुंदर बन के रेडी होते हैं। और मैं जो यहाँ पे fabric यूज़ कर रही हूँ ये थोड़ा सिंथेटिक fabric है और वैसे तो आप किसी भी टाइप के fabric का यूज़ कर सकते हैं, नेट का यूज़ कर सकते हैं, सिल्क का कर सकते हैं, कॉटन का कर सकते हैं, लेकिन जो इस तरह के सिंथेटिक fabric होते हैं ना इनसे ये बहुत ही सुंदर बन के रेडी होते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से पूरी toran बना के रेडी की है। और अब क्या करेंगे हम, सबसे ऊपर आकर के देखिए इस तरह से हम यहाँ पे हुक बना देंगे, लूप बनाएंगे। तो इसी तरह से मैं यहाँ पे लूप बना दूंगी, अलग से मैंने बिल्कुल धागा नहीं लिया यहाँ पे लिया है। तो लूप बना करके यहाँ पे इसमें अच्छे से देखिए नोट लगा के हम ले लेंगे। तो ये हमारी एक लटकन देखिए इस तरह से मैंने कंप्लीट की है और बहुत लाइट वेट, वॉशेबल और बहुत ही सुंदर ये बन के रेडी हुई है। तो इस तरह से देखिए आप बहुत सारे कलर्स में यहाँ बना सकते हैं। तो मैं बहुत सारे मल्टी कलर्स में इनको बनाऊंगी तो ये बहुत सुंदर लगते हैं और कुछ इस तरह से इनका लुक आता है। तो बिल्कुल फ्री में बन जाते हैं। जो हमारे पास वेस्ट कपड़े पड़े होते हैं ना उन्हीं का यूज़ करके, कोई हमें एक्स्ट्रा चीज़ें नहीं लेनी है। और जो मैंने इसमें बेल्स का यूज़ किया है ना, अगर आपको ये वाली बेल्स, market वाली बेल्स इसमें नहीं लगानी है तो नेक्स्ट आइडिया उसका भी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो आप उन वाली बेल्स को भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए डोर पे लगाने के बाद ये कुछ इस तरह की दिखती हैं और ये बहुत प्यारे लगती हैं। तो मैंने बहुत सारे कलर्स में इनको बना के रेडी किया है।
अब देखते हैं हमारा आइडिया नंबर थ्री। तो इसके लिए देखिए, जो भी हमारे पास छोटी छोटी लेसेस के टुकड़े बच जाते हैं ना, पुरानी साड़ियों से निकली हुई लेसेस होती हैं या फिर अगर आप स्टिचिंग का काम करते हो तो आपके पास काफ़ी सारे इस तरह के देखिए टुकड़े बच जाते होंगे लेसों के। तो उन्हीं का यूज़ करके बहुत ही सुंदर आइडिया आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और साथ में ही ना जो बचे हुए fabric होते हैं, छोटे मोटे टुकड़े होते हैं fabric के, उनका भी हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो मेरे पास देखिए इतनी सुंदर सुंदर लेसेज यहाँ पे बची हुई थी, लेकिन समझ नहीं आ रहा था कि मैं इनको कहाँ पे यूज़ करूँ। तो आज बहुत ही सुंदर आइडिया इनका आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे पेस्टिंग पेपर ले ली है स्क्वायर, और आप अपने अकॉर्डिंग इसका साइज़ ले सकते हैं। और इसको देखिए हम इस तरह से राउंड करके लेंगे। तो ये मैंने चिपकने वाला बुकरम लिया है, आप कोई भी ले सकते हैं। और एक साइड देखिए मैंने इसमें fabric को यहाँ पे पेस्ट कर लिया है। अब क्या करना है, इसको बिल्कुल हाफ में हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे और यहाँ पे कट लगा लेंगे। तो इस तरह के देखिए दो तरह दो हमें यहाँ पे सेमी सर्कल मिल गए हैं। और अब हम इस तरह से इसकी कोन बनाएंगे और यहाँ पे हम इसको ग्लू की हेल्प से देखिए फिक्स कर लेंगे। तो हम बेसिकली यहाँ पे क्या बना रहे हैं, हम बना रहे हैं यहाँ पे fabric बेल। तो ये बहुत सस्ती पड़ जाती है, बिल्कुल फ्री में ही बन जाती हैं, बिल्कुल आपके घर में ही जो आइटम पड़े होते हैं ना उन्हीं का यूज़ करके आप इनको बना सकते हैं। तो देखिए पहले कोन बनाया मैंने इसको इस तरह से, और अब जो भी लेसेस मेरे पास बची हुई थी ना उनको मैं यहाँ पे देखिए इस तरह से इसमें अटैच कर लूँगी। तो जितनी भी लेस आपके पास हैं, जैसे design है उसके अकॉर्डिंग आप अपने हिसाब से यहाँ पे लगा सकते हैं। तो मेरे पास ये जो पीस है ना लेस का, ये बहुत थोड़ा सा ही था, तो मैंने इस तरह से देखिए चार बार इसको इस तरह से लगाया है थोड़े थोड़े डिस्टेंस पे। और नीचे की साइड में मैंने यहाँ पे देखिए जो किनारी लेस होती है ना मेरे पास थोड़ी सी बची हुई थी, इसको मैं यहाँ पे यूज़ करके नीचे की साइड इसमें पूरी पेस्ट कर दूंगी। तो ये बहुत ही सुंदर बनते हैं इस तरह के बेल्स। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा को कट कर दिया है इस तरह से। देखिए मैंने यहाँ पे दो बना के रेडी किए हैं। अब थोड़ा सा इसको डेकोरेट कर लेंगे, तो जो भी आपके पास डेकोरेट करने के लिए चीज़ें हों आप उसके थ्रू कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पे कुछ मिरर्स रखे हुए थे तो मैं उन्हीं का यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह से देखिए इस पैटर्न में मैं यहाँ पे इसके चारों तरफ इन मिरर्स को लगा लूँगी। तो मिरर्स लगाने के बाद ये और भी ज़्यादा हैवी, कॉस्टली और बहुत रिच लुक दे रहे हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पे दोनों बेल्स को यूज़ कर लिया है। तो इस तरह के बेल्स आप घर में बना सकते हैं किसी भी साइज़ में और इनको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आइडिया के लिए मैंने यहाँ पे देखिए इस तरह के कार्डबोर्ड रोल्स का यूज़ किया है। तो जब भी हम ऑनलाइन वॉलपेपर परचेज़ करते हैं ना तो उसकी पैकेजिंग में हमें ये मिल जाते हैं, या फिर जो हम फॉइल पेपर घरों में यूज़ करते हैं ना उनके भी अंदर जो रोल्स होते हैं और वो भी इसी तरह के होते हैं, या फिर सेलो टेप के अंदर जो रोल्स होते हैं ना उनका भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो ये थोड़ा मेरे से क्लिप मिस हो गई थी, मैंने इन रोल्स को देखिए थोड़े छोटे छोटे पीसेज में यहाँ पे कट करके लिया है। और इसके साथ ही जो लंबी लंबी स्ट्रिप्स हमारे पास बच जाती है ना कटिंग्स की, वो मैंने यहाँ पे ले ली हैं। तो ये वैसे भी बिल्कुल वेस्ट होती हैं, हम इनको फेंक ही देते हैं। तो सूट के साइड से बची हुई ये स्ट्रिप्स थी, इनको मैंने यहाँ पे देखिए इस तरह से इकट्ठा किया है। और जो हमारा रोल है ना इसके ऊपर हमें सेंटर में रखते हुए ना टाइटली एकदम से यहाँ पे हमें राउंड करके लेना है।
तो जितनी मोटाई आप यहाँ पे रखना चाहें उतना मोटा इसको कर सकते हैं, जिससे बहुत ही अच्छा शेप आता है इसमें। तो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे इसको एक्स्ट्रा को कट करके लास्ट में इसको ग्लू की हेल्प से यहाँ पे फिक्स कर लिया है। तो कुछ इस तरह का ये पैटर्न बना है। तो अब हमें क्या करना है, अब हमको यहाँ पे इसके ऊपर fabric लगाना है। तो ये जो आइडिया है मैं आपके साथ ना पहले ऊन के साथ भी शेयर कर चुकी हूँ, बट ये अभी मैं आपके साथ ना fabric के साथ शेयर कर रही हूँ। तो इस तरह से आप बचे हुए fabric से भी बिल्कुल market लाइक चीज़ें बना सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। तो देखिए मैंने पहले ग्लू की हेल्प से थोड़ा सा इसको फिक्स किया है और आगे से देखिए हमें थोड़ा सा स्ट्रिप को फोल्ड करते हुए जाना है और ये जो स्ट्रिप है इसकी जो चौड़ाई थी वो करीब डेढ़ से दो इंच चौड़ाई थी। और इस तरह से देखिए हमें इसे इसके ऊपर ओवरलैप करते हुए जाना है, आगे से फोल्ड करते हुए, और इक्वल डिस्टेंस हमें इसके जो प्लीट्स है ना वहाँ पे रखते हुए जाना है। इससे क्या होगा, फिनिशिंग बहुत ही ज़्यादा प्यारी आएगी। और जो भी यहाँ पे ना सिकुड़न आ जाती है fabric में वो सारा हमें यहाँ पे बिल्कुल स्मूथ करते हुए जाना है। और लास्ट में आके देखिए दोनों साइड से हम इसकी किनारियाँ फोल्ड करेंगे और किनारे फोल्ड करने से क्या होता है, जो इसके धागे होते हैं, रेशे होते हैं, वो इसमें से बिल्कुल भी नहीं निकलते हैं। तो देखिए लास्ट में आके दोनों साइड से मैंने fabric को फोल्ड करके इस तरह से यहाँ पे फिनिश कर दिया है। तो इस तरह से इसका कुछ शेप आया है, कितनी फिनिशिंग के साथ में ये बना है। और अब हमें क्या करना है, इसको करना है डेकोरेट। तो उसके लिए अगेन जो हम करते हैं ना गोटा पट्टी लेस से इस तरह से स्टार शेप जो इसका निकालते हैं, वही देखिए मैंने यहाँ पे किया है। तो इस तरह से ना आप बिना ऊन के बहुत ही सुंदर सुंदर इस तरह के डमरू बीड्स बना सकते हैं। आप इनके थ्रू बहुत ही अच्छे अच्छे फिर home decor आइटम्स भी यहाँ पे बना सकते हैं। तो इस तरह से देखिए कोई नहीं कहेगा कि हमने इसको fabric से बनाया है या फिर waste material से बनाया है। market में ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली आते हैं। और इस तरह से देखिए मैंने काफ़ी सारे यहाँ पे अलग अलग कलर्स में बना करके रेडी किए हैं, बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ में। तो अब आप इसको मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप इनको एज अ बीड यूज़ कर सकते हैं या फिर इस तरह के कैंडल होल्डर्स भी इनके बहुत ईजिली आप बना सकते हैं। तो चलिए अब देखते हैं हमारा आइडिया नंबर फाइव और ये लास्ट लेकिन बहुत अच्छा आइडिया है। तो इसके लिए मैंने देखिए यहाँ पे पुरानी चूड़ियों का यूज़ किया है जो कि हमारे पास अक्सर पड़ी रहती हैं। और यहाँ पे मैंने ली है fabric स्ट्रिप और इसको देखिए इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए हम यहाँ पे पूरी बैंगल के ऊपर इस तरह से हम इसको लपेटते हुए जाएंगे। तो पूरी चूड़ी को हमें इस तरह से इस पर कवर कर लेना है और आगे से फोल्ड करने से क्या होता है, जो भी एक्स्ट्रा धागे होते हैं, जो भी रेशे यहाँ पे होते हैं ना वो नहीं निकलते हैं। बहुत ही फिनिशिंग से ये हमारे यहाँ पे लग जाती है। तो इस तरह से पूरी बैंगल को कवर करना है और इस तरह से अगर आप fabric का यूज़ करते हैं ना तो आप बिना ऊन के ही बड़े सस्ते में घर में जो बचे हुए कपड़े होते हैं ना उनके थ्रू आप ये सारे आइडिया बना पाते हैं। तो बहुत सारे लोगों की ये क्वेरीज रहती हैं कि बिना ऊन के आप हमें कुछ बताइए, क्योंकि ऊन हमेशा हमारे पास नहीं होती है। तो इस तरह से जो waste fabric होते हैं ना वो तो हमारे पास अक्सर पड़े ही रहते हैं, तो आप उनका यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए पूरी चूड़ी को कवर किया है, लास्ट में आके हमें एक्स्ट्रा कट करके इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए यहाँ पे देखिए या तो आप इसको ग्लू से फिक्स कर लीजिए, मैं यहाँ पे देखिए सुई धागे से आपको सिल करके इसको दिखा रही हूँ। तो इस तरह से फिनिशिंग से हमने पूरी बैंगल को रेडी किया है। और अब क्या करना है, इसको डेकोरेट करने के लिए वही सेम गोटा पट्टी के लेस से देखिए मैं यहाँ पे स्टार शेप बना रही हूँ।
और ये तो अब आपको बहुत अच्छे से समझ आ ही गया होगा अगर आप craft का काम करते हो तो। तो इस तरह से देखिए पूरी बैंगल को हमने यहाँ पे करके रेडी किया है। तो मल्टी कलर में आप इनको बना के ना आप इनको मल्टीपल यूज़ इनका कर सकते हैं। market से अक्सर ऐसी चीज़ें बहुत कॉस्टली मिलती हैं, लेकिन घर में बिल्कुल ही फ्री में आप इनको बना सकते हैं। तो देखिए पूरा कवर करने के बाद में क्या करेंगे, जो गैप है ना यहाँ पे, इसके अंदर से हमें इसको दो तीन बार देखिए इस तरह से क्रॉस करते हुए यहाँ पे लास्ट में इसमें नॉट लगा के लेना है। तो इससे क्या होगा, एक तो सेंटर अच्छा हो जाता है और इसमें मजबूती भी आ जाती है। तो देखिए अब आप चाहें तो इसको इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी सारे अच्छे अच्छे इसके diy आप बना सकते हैं, या फिर आप ये वाला आइडिया भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसी में ही देखिए मैं आपको सेकंड आइडिया बता रही हूँ। तो मैं इसको यहाँ पे थोड़ा सा हैवी लुक देने के लिए और थोड़ा और डेकोरेट करने के लिए बीड्स का यूज़ कर रही हूँ। तो इसके किनारे किनारे पे देखिए सिंपल तरीके से मैं पहले भी वैसे आपको ये आइडिया बता चुकी हूँ कि किस तरह से यहाँ पे बीड्स लगाए जाते हैं, लेकिन वो मैंने ऊन के साथ आपको बताया था, तो लेकिन अब मैं यहाँ पे आपको fabric के साथ में ये चीज़ें बता रही हूँ। तो मैंने देखिए सिंपल सुई में धागा डाला है और सिंपल तरीके से देखिए हम यहाँ पे एक वाइट और एक गोल्डन मोती जो है ना वो इस तरह से लगाते हुए चले जाएंगे। और कुछ भी टफ नहीं है इसमें, बिल्कुल सीधी सिलाई जो हम करते हैं ना बिल्कुल वही करनी है, बस बीच बीच में हमको यहाँ पे मोती डालते हुए चले जाने हैं। तो इस तरह से देखिए कितना सुंदर इसका लुक आ जाएगा और देखने में ये बिल्कुल पता नहीं चलता है रेडी होने के बाद में कि हमने ऊन से बनाया है या फिर हमने इसको fabric से रेडी किया है। तो देखिए इसी सीक्वेंस में मैंने इसको पूरा कंप्लीट किया है और ये कितनी सुंदर बन के रेडी हुई है। तो अब आप इसको मल्टीपल यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए जो हमने डमरू मोती बनाया था ना, या फिर कैंडल होल्डर आप इसको बोल सकते हैं, उसके नीचे भी आप इसको लगा के इस तरह से इसका स्टैंड बना सकते हैं, या फिर आप चाहें तो इसके थ्रू ना सेपरेट door hanging बना सकते हैं, wall hanging बना सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी लगती हैं। तो गाइज़ ये थे मेरे आज के ideas. I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा और अगर सच में पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, love you and love you lot.